आओ विराजो, बहुत सुंदर दर्शन है, आओ विराजो।
रामकृष्ण हरि जी गुजरात से। महाराज जी आप सबकी तरफ से एक प्रश्न था। राधे राधे महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी, क्या केवल नाम जप से साक्षात्कार संभव है?
केवल नाम जाप से ही संभव है, केवल नाम जाप से ही संभव है। नाम जाप नहीं और कुछ भी कर लो तो साक्षात्कार होना दुर्लभ है। केवल नाम जाप से ही संभव है। बड़े बड़े महापुरुषों का अनुभव, हमारी छाती का भी अनुभव।
महाराज जी, यदि है तो कितनी संख्या में नाम जप करें?
संख्या का महा तात्पर्य नहीं है। प्रेमी जन संख्या नहीं देखते। प्रेमियों का नियम भगवत साक्षात्कार करने के लिए संख्या की जो ये जो कहा जाता है ना, ये उत्साहवर्धन के लिए कहा जाता है। भगवत साक्षात्कार कब होता है जानते हो? जब अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना तो पुरुषम दिव्यम शाश्वतम याति पार्थानुचिंतित। जब एक क्षण के लिए भी भगवान का विस्मरण न हो, निरंतर भगवदाकार वृत्ति तैल धारावत, तो भगवान का साक्षात्कार हो जाता है। नारद जी ने भक्ति सूत्र में तन्मयाहा एक शब्द का प्रयोग, सूत्र है तन्मयाहा। तन्मया मतलब अपनी स्मृति छूट गई, केवल भगवत स्मृति है। हर समय मन में, बुद्धि में, चित्त में, अहम में, एक एक वृत्तियों में केवल प्रभु हो गया भगवत साक्षात्कार। कितनी संख्या ये सब, कितनी संख्या, इसका कोई, हमारी एक श्वास भी व्यर्थ न जाए। श्वास श्वास नाम जपे दुविधा रहा न कोई, अर्थात निश्चित भगवत प्राप्ति है। और नाम श्वास दो बिलक चलत है, इनको भेद न मोह को भावे। श्वास है नाम, नाम ही श्वासा, नाम श्वास को भेद मिटावे, तब भगवदाकार वृत्ति। हाँ, भगवान कह रहे हैं ना, देखो कोई भी बात हो तस्मा शास्त्रम प्रमाणम ते। अनन्य चेताः सततम यो माम स्मरति नित्यशः तलस्याहम सुलभा पार्थ नित्य युक्तस्य योगिनः। वो योगी नित्य युक्त हो गया है। नित्य क्या है? हमारा स्वरूप। नित्य क्या है? श्री भगवान। नित्य क्या है? भगवान का नाम, रूप, लीला, धाम। अनित्य क्या है? हमारा शरीर। अनित्य क्या है? भोग। अनित्य क्या है? संपूर्ण संसार। और वो कैसा है? नित्य युक्त से, भगवान में युक्त चित्त हो गया है। अब अनन्य चेता सततम, केवल भगवद स्मृति, नित्य शाह, निरंतर। तो क्या हुआ? तस्याम सुलभा में उसके लिए सुलभ हो गया। कहीं और थोड़ी भगवान का साक्षात्कार होता है, यही होता है।
हृदय मंदिर में हुआ, नेत्रों में समा गए, जिधर दृष्टि गई भगवान ही भगवान। अन्य जो साधन है वो बहुत लंबे काल तक करने पर अंतःकरण की शुद्धि होती है, तब जाके वो फिर आगे बढ़ता है। बहुत वो लंबा सफर है। और नाम नाम जपते जपते जब रोना आ जाए और रो रो के नाम जपे, प्रभु को पुकारे, बस प्रभु का दर्शन हो जाएगा। बिन रोए किन पाइया प्रेम प्यारा मीत। अब रहा नहीं जा रहा, सहा नहीं जा रहा, इतना निरंतर नाम जप हो कि सोवत हो रसना रटे राधा कृष्ण सुनाम। चाहे जागृत हो, स्वप्न हो, सुषुप्ति हो, अपने आराध्य देव में तन्मय है। जागृत स्वप्न सुषुप्ति स्फुरत में राधा पदाब्द छटा, दिव्य भाव आ गया। भाव में जब दिव्यता आती तभी भगवान का साक्षात्कार होता है। अभी आसुरी भाव बना हुआ है, देह भाव बना हुआ है, भगवत भाव ही नहीं आया है। तो ये कितनी संख्या, ये उत्साह के लिए कहा जाता है। भगवान की प्राप्ति तो एक ही नाम से हो जाएगी। एक बार जिन नाम ली, आगे शब्द पर ध्यान दीजिए, हित सो होए अति दीन, ये दो शब्द हैं। अत्यंत प्रेम से दैन्य होकर एक बार पुकार दो तो रुक नहीं सकते, आ जाएंगे। ताको संग न छाणी ध्रुव अपनो कर लिए। अब वो एक बार नाम करने के लिए पूरे जीवन अभ्यास किया जाता है। कभी आर्त भाव से दैन्य होकर विकल के प्राण निकल जाएंगे अगर प्रभु नहीं मिलेंगे, फिर पुकारा राधा, भाग के आ जाएंगे लाडली जो जिसको पुकारोगे वो आ जाएगा आपके सामने। पर इसके लिए निरंतर जो साधक जन हैं, भक्त जन हैं, प्रेमी जन हैं, निरंतर प्रेम मूल यह नाम है। प्रेम की प्राप्ति नाम से ही होती है, नाम जप से। प्रेमी रसिक जपत यह नाम, प्रेम मगन निज बन विश्राम। प्रेम में मगन होकर शरीर कहीं भी रहे वो धाम में ही रहते, अपने प्यारे के समीप ही रहते हैं। नाम रूप को प्रकाशित कर देता है, आनंदित रहते हैं। और जहाँ नाम नहीं है, सब साधन है, पर वो रंग नहीं आएगा, रंग नहीं आएगा, अहम बना रहता है।
प्रवृत्ति है मानो समाज में ह्यूमन में भी तो नाम मतलब थोड़ा थोड़ा।
भारी से भारी प्रवृत्ति में भी अभ्यासवश नाम नहीं छूट सकता। अभ्यास की कमजोरी के कारण ऐसा होता है कि जब हम व्यवहार में उतरते हैं, प्रवृत्ति में उतरते हैं, तो नाम छूट जाता है। तो हमारा अभ्यास कमजोर है, हमें अभ्यास दृढ़ करना चाहिए। जैसे हम आप कई बार सत्संग में बताया ऐसे, वो साधकों के लिए अहंकार की बात नहीं, वो तो गुरु कृपा से होता है। हम आपको देख रहे हैं ना, आपसे बात कर रहे हैं ना, आपके मुख में हम नाम देख रहे हैं।
बात करते जा रहे हैं, अब सुमिरन तो बोल तो सकते नहीं, राधा राधा राधा, हम आपके मस्तक पे राधा नाम, आपके नेत्रों में राधा नाम, जहां हमारी दृष्टि जा रही राधा नाम। तो बात आपसे कर रहे हैं भागवतिक और चिंतन हो रहा राधा नाम का आंतरिक, हमारा भजन हो रहा है। चाहे दिन भर आप हमसे बात करते रहिए, हम कभी विमुख नहीं होंगे प्रभु से। क्यों? इसका अभ्यास किया है, गुरु कृपा से इसका अभ्यास हुआ है। चाहे जितना साउंड बजा दो, फर्क नहीं, टीवी चला दो, हजारों लोग बैठे रहे, जब अंदर से हमारी भूख जग जाती है ना नाम की, तो छूटता नहीं। जैसे आपको कोई बड़ी प्यास लगी हो, भूख लगी हो, लघुशंका लगी हो कि अब छूट ही जाएगी ऐसी, अब आप हमसे, हम खूब आपको रसमयी बात सुना रहे हैं, आप सुन भी रहे हो, लेकिन आपकी एक वृत्ति लगी कि जल्दी छोड़े और लघुशंका कराए नहीं, अब आपका पेट गड़गड़ा रहा है, सोच जानी है, अब वो अब आप किसी से कह नहीं सकते, पर बैठे हो सभा में, उठना मुश्किल। अब आप सुनोगे लेकिन सारी वृत्ति वहीं लगी रहे कि कब छूटे हो हम कहीं ऐसा। एक ये साधारण बात बता रहे हैं, एकदम निकृष्ट, इसमें आप एकाग्र उसी में रहेंगे, समझ रहे हैं? और जब पीड़ा पैदा हो जाती है भगवत साक्षात्कार की, तो वो कैसे भूल सकता है प्रभु को, कैसे भूल सकता है? बस यही भूख, यही पीड़ा पैदा करने के लिए संत समागम है, शास्त्रों का स्वाध्याय है, अभ्यास है भागवतिक। इससे फिर एक अंदर व्याकुलता पैदा, बस हो गया, अब मुझे प्रभु का साक्षात्कार चाहिए। ये बहुत जन्मों के भजन करने वाले के हृदय में जागता है, अनेक जन्म संसिद्धि, बहुत जन्मों से साधना करता चला रहा है, अब निश्चय हो गया अब मुझे प्रभु चाहिए बस। ब्रह्मादिक के भोग सब विष सम लागत ताई, नारायण ब्रजचंद की लगन लगी। अब लगन लग गई, मुझे भगवान चाहिए। पर वो लगती तभी है जब हम अभ्यास में रत रहे। आज ही हमारे अंदर थोड़ी कुछ तो लगन लग गई ना, लगन न लगी होती तो प्रश्न ही नहीं आता। नहीं, भगवान की जानकारी, भगवान के दर्शन की बात अगर आई तो लगन तो लग गई ना। अब और लगन में जब अगन लगेगी ना तो मगन हो जाओगे, फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सब बच्चे खूब नाम जप करो, ब्रह्मचर्य से रहना, कोई गंदे बच्चों का संग मत करना, जो गंदी आदतें सिखाते हैं ऐसे लोगों से दूर रहना, जो गंदी हरकतें गंदी क्रिया करते हैं तुरंत अपने बड़ों से शिकायत करना, चुपचाप सहना मत, समझ रहे हो ना? हाँ, इस मार्ग के पथिक को बहुत सावधान रहना। कोई गंदी चेष्टा, कोई गंदी बात करता है, तुरंत अपने बड़ों से शिकायत की कि ऐसा, और कभी गंदी आदतें मत पालना, तो धीरे धीरे हाँ भगवान के लाडले बन जाओगे। भगवान तो हाँ, बड़ी कृपा है, ये जो है ना, बड़ी कृपा है। खूब नाम जप करो, ठीक। जय जय श्री जय।